फिल्म का मुझे दूसरा हिसा बहुत अच्छा लगा, क्लाइमेक्स बहुत अच्छा है, शुरू थोड़ा सा धीमी गती से होई थी, समवाद इसके थोड़ा सा कमजोर मुझे लगते हैं, मनोरंजन के दृष्टिकों से इसकी शुरूआ थोड़ी सी कम थी, लेकिन क्लाइमेक जैसे करीब आया, मुझे बहुत अच्छा लगा, फिल्म का क्लाइमेक्स वो अच्छा लगा थे जैसे कि मैंने बताया, हर्चवत अंदाने हैं, मुझे बहुत अच्छे लगे हैं और सोनुसूद है, उन्होंने कोश्ची चची की है, और उसके लाब अरजुन रामपाल है, उन्होंने भी अच्छा से काम किया है, इसके अंदर, एक्ट्रेसेस ज्य पॉलिटिक्स है, उसे अच्छी तरह से प्रजेंट किया है, जवानों की जो जिन्दगी है, उसे बहुत अच्छे से दिखाया है, लेकिन इसके साथ साथ दर्शकों को जो मनोरंजन की जरूरत है न, वो अगर फिल्म थोड़ी चोटी हो जाती, लोग देखना चा रहे थे क हमने किस तरह से चीन को खदेडा है पीछे, तो वो आते आते बहुत देर हो जाती है, तो हमारा जो सब्र है, वो शाहिद दर्शकों का इम्तिहान दे जाएगा, वो शाहिद मुझे लगता है कि तब तक हम अपने पेशन्स खो देंगे, तो ये क्या सबसे बेटर मानी जा सक अपकी सराहना उसके लिए जितनी की जाए उतनी कम है, ये उससे कम है, अच्छी फिल्म है, क्लाइमेक्स के लिए हम इसे देख सकते हैं, ये फिल्म बहुत लंबी है, इसे छोटी हम कर सकते थे, और चोटे-चोटे किरदारों की जो कास्टिंग है, वो और अच्छी हो सकती फिल्म के जो संवाध है जो और अच्छी तरह से लिखे जा सकते हैं तो इसके अंदर की जो डैलाग है मुझे ऐसे लगा कि रटे रटाए डैलाग्स हैं वो दिल को मेरे चूने रहते हैं लेकिन अंत जब करीब आया जब क्लाइमिक्स मैंने देखा तो वहां मेरे अंदर की द फिल्म की एक कमजोर कड़ी है मुझे लगता है बॉर्डर की बात अगर आप जैसा कर रहे थे तो उसका म्यूजिक बहुत स्ट्रॉंग था आज भी आप उसके गाने गाते हैं म्यूजिकली पर उसके गाने चाहे हुई है लेकिन पल्टन की जो म्यूजिक है वो इसकी एक कम देखना चाहूंगा लेकिन दर्शक एक बार इसे जरूर देख सकते हैं इसे पांच में से क्लाइमेक्स को और इतनी मल्टी स्टार कास्टिंग है अच्छी अधागारी भी है तो तीन स्टार बनते हैं पल्टन मुवी काफी अच्छी है देखने जैसी है एचुली हम आर्मी को लेकर किसी मुवी को देखते हैं तो यह कॉमन है कि हम इंडिया पाकिस्तानी देखते हैं अब तक बट यह तोड़ा सा यूनिक है जेपी दता कि तरू के हम इस बार इंडिया और चाहिना को देख र लोगों के इमोशन के जो शहीद हो गए उनकी फैमिली क्या रियक करती है क्योंकि जनरली यह सारी चीज़े आम पुब्लिक तक नहीं आती है तो मुवी के तुरू यह सारी चीज़े आम पुब्लिक तक आरी है तो मुल्टिपल कास्ट है तो किसका काम सबसे अच्छा लगा सब के अपने अपने रोल में पर्फेक्ट हैं, मतलब ऐसा है कि जिसको जो रोल दिया गया है वो अपने बेग्राउंड में ठीक है, I think उनका रोल चेंज किया जाता तो शायद वो ठीक नहीं है, but overall देखा जाए तो ठीक है, जिपी नका के लिए जिपने एक्साइट है अपने अपने पॉंट व्यू से बात रखेंगे तो वो अपने पॉंट व्यू से बात रखेंगे, अब तक तो यह कह सकते हैं, अब तक तो यह कह सकते हैं, जो कोशिश की गए, यह कोशिश काफी अच्छी है, और बेटर फिल्म मानी जा सकते हैं, इपने सबसे बेटर पाइफ मैं साड़े तीन देना चाहूंगा, थीक टाक थे, मतलब मुझे उतना, मतलब, इत वस अ जाहां तक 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 थे बेस्यादर रिगतर पाइफ हाण रहने, और उसके लावा जाकिश रफिल्म तक तक पाइब देजा बू फिलिंग बार्डर का तो वह काफी अच्छा लगा तो वह काफी अच्छा लगा, जो इसके लिए फेमस है, अँनका काम कैसा लगा आज भी वो तंखम है जेपी दता है is a legend I mean उनके बारे में अगर मैं कुछ बो तो सूरज को दिया दिखाने वाली जासी बात हो तो I don't really want to comment on that he's a he's a master filmmaker और उनके filmmaking तरीक और टेक्निक्स आज तक वैसे के वैसे ही है अब है अब अब से देखा जा रहा है कि अज पार्टिक फिल्में बहुत पंगिया तो यह माना जा सकता है कि इस साल सबसे बैस मूवी है यह प्रोटिक फिल्म्स कौन सी पेट्रियोटिक सिवारे बात करेया है इसेंटी आई है जो तो अमश्के भी जाती है मेरे हिसाब से अब ही पेट्रियोटिजम में पल्टन के लाव और कोई मूवी आई है और में जायन में नहीं है पर इस वस देफिनेटी अगुड शौर्टिक फिल्म बहुत अच्छा था तो उस चीज को रिवाइब करना लोग के साने लेके आना वस प्री कमेंड़ब तो बहुत था प्री के लाव एक लाव था लूप नगल को कि अब है और भृट जाने प्री आप लेकर शूर्टिक भी ग्री एप टीम तूर्टिक वी ए। पार फिल्टर्टिक वी एच्ट्टिक एं बहुत एच्छी तो प्री एक्स्य किया है विका लिग्ड जार्थ बहुत यह नहीं जानते इस वार के बार में तो I think the research was very good. सबके performances individually बहुत अच्छा था है, especially Harshvardhan Rane, उनका performance बहुत अच्छा था, I would feel. जेपी रद्दा की इसलिए famous है, वो कितना पसंद आया उनका काम आप बहुत? बहुत पसंद आया, I mean, personally, L.O.C.O. Border, जितनी खडी नहीं उतर पाई, but the attempt was good. दिख रहा था कि research perfect हुआ है, performances अच्छा हुआ है, and direction was good, the songs were also nice. अवरॉल, storyline-wise, कैसे थे? अवरॉल, storyline-wise, अच्छी थोड़ा मुवी को खीचा गया है, I mean, the screenplay could have been more better in some parts, but overall, the movie is nice, performances were good. अवरॉल, के बार में थाज़ाएं के कोई देशबक्ती गाना था? बहुत सारे थे, the last में जब उनके Ashes, उनके फैमिली को पहुचाता है, तभी Sonu Nigam का एकाना है, वो बहुत हाथ-टचिंग है, and songs बहुत अच्छे है, बहुत नॉस्टाल्जिक फील देखी है. So, BCR काफी काफी कॉडियोडी फील में आई, तो क्या माना जासाता है, यह सबसे बेस्ट मुवी थी? Best नहीं बोलूंगी, but yeah, अच्छी थी, because, एक attempt था, to show a war which is not well known to people. तो लोगों को देखनी चाहिए, just to relive and pay respect to the sacrifice, you know, to people who lost their lives in the war. So, किपने स्वाधने जाएंगे आप, out of fire? Three. Thank you so much.